हेलो स्टूडेंट वेल्कम टियो प्षांतिकुष और्लेंड क्लास सही कथन के सामने तथा गलत कथन के सामने रॉंग का चिन लगाना है ठीक है सबसे पहले विद्या को राजा छीन सकता है यह स्ट्रीट्मेंट सही है क्या गलत है विद्या को चोन नहीं चुरा सकता राइट विद्वानों का कोई सम्मान नहीं करता गलत दर्मान का सम्मान अपने नगर में होता है राइट विद्या दूसरों को देने से बढ़ती है राइट विद्या का धन दूसरे धन से अधिक अच्छा होता है कि धन्मान का विद्द्द्ध के बिना सम्मान होता है घुझे का बटपार हो सकता है घुझे विद्ध्वानों को चोरोती सक्षोड होता राइट गुद्या किस रख्षा ही तो रख्ष क्या भी शक्ता औरती है गलत को इसके बाद आपको करने इसके प्रश्ण अप्तर विश्च वैपारी के कितने पुत्र थे उनके क्या नाम थे वैपारी के दो पित्र थे उनके नाम थे अजय और विजय बड़े होकर अजय और विजय क्या बने बड़े होकर अजय वैपारी बना और विजय विद्वान बना एक दिन विजय ने अजय से क्या कहा एक दिन विजय ने अज कहा विजय ने अजय का उपास करना पहराम कर दिया वे बोला भाई अजय तुम वेरती अपना जीवन पुस्तकों के पीछे नष्ट कर रहे कर दिया यह पुस्तके तुम्हें क्या देंगी इनका क्या मूले है यदे तुम इनको बेचने भी जाओगे तो 1500 रुपए में अधिक नहीं मिलें है मिलें अब तुम मुझे देखो मेरे पास सारी सुखसुत कषितार उपास का रहा है रहेने को शांदर गवेवर्पें सम्मान करते तुम तुम्हें कौन पूछता है यदे तिम अलग रहने लगे तो साधरन जीवन नहीं क्या उत्तर दें मेरे बाई तुमने जो कुछ कहा हो सकता है वह सकते हो किन्तु मेरे विचार में धन का कोई विशेश महत नहीं है विद्या धन सबसे बड़ा धन है इस धन को चोर चुरानी सकता है ना अगनी सिजला सकता है अना ही वर्षा से बहाय जा सकता है तन्वायम व्रक्ति का समान केवाल अपने ह नगर में होता है नेक्स्ट विजय के व्यापार का क्या हुआ था विजय को व्यापार में हानी होने लगी वैद दिन प्रति दिन गरीब होने लगा कारखाना और मकान करज़दारों का करज़र चुकाने में बेग गए क्या हम धन से विद्या को खरीच सकते हैं नहीं हम्हार के सब क्या हैं भाबध होने पर विद्वान बनता है को विद्वान इसके प्रश्चन अइसा और टिक दा करद यह आपको कापी में और आपको इससे पहले वाली वीदियो में दिये आप लोग यह भी अपने कॉपी में करियेगा और इनके साथ साथ इनको लर्न भी करना है तेंक्यू है वेना इस्टे आप